तो बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि zarda rice मतलब meethe chaval बनाने की रेसिपी भी शेयर करें। तो आज मैं आपको सबसे आसान तरीका बताऊंगा meethe chaval बनाने का। इस तरह से आप चावल बनाएंगे, एकदम khile khile बनेंगे और बहुत ही ज़बरदस्त इनमें फ्लेवर आएगा। अगर आप सीखना चाहते हैं वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले यहाँ पे मैंने एक किलो राइस लिए है। मैं बासमती राइस का यूज़ कर रहा हूँ, आप शैला राइस का यूज़ भी यहाँ पे कर सकते हैं। तो चावलों को आपने अच्छी तरह से कम से कम दो से तीन पानी से धो लेना है ताकि इनमें जो एक्स्ट्रा स्टार्च है वो निकल जाए, बाहर से डस्ट वगैरह लगी हो वो भी अच्छे से निकल जाए। तो क्या देखिए बिल्कुल सॉफ्ट हैंड से आपने इनको मसलना है, ज़्यादा ज़ोर से मसलना नहीं है तो चावल ना टूट जाते हैं। इसके बाद आपने चावलों को कम से कम तीस मिनट तक भिगो के रखना है। अगर शैला राइस का यूज़ कर रहे हैं तो उनको आपने पैंतालीस मिनट तक भिगो के रखना है, ठीक है। यहाँ पे थोड़े से ड्राई नट्स चाहिए होंगे, काजू, बादाम, पिस्ता और किशमिश का मैंने यूज़ किया है। जो बादाम और पिस्ता है इसको आप ना भिगो के छोड़ दीजिए, गर्म गर्म पानी में भिगोना है। पाँच से सात मिनट तक भिगो के छोड़ेंगे, इनका जो छिलका है ना वो आसानी से निकलना शुरू हो जाता है। और यहाँ पे मैंने देखिए ड्राई कोकोनट लिया है और इसको आपने कटिंग करना है। तो क्या देखिए इस तरह से आप इसको ना लंबा लंबा कटिंग कर लीजिए और थोड़ा सा पतली पतली कटिंग करनी है। ज़्यादा मोटे पीसेस काटेंगे तो चबाने में आएंगे, तो इस तरह से आप इसको पतला पतला काट लीजिए। अब यहाँ चावल बनाएंगे तो एक बर्तन में पानी रख लीजिए बॉईल करने के लिए। उसमें आपने दो बड़े चम्मच चीनी के ऐड कर देने हैं। इससे क्या होगा, चावल जब तक पकेंगे ना हल्का सा टेस्ट चीनी का भी आ जाएगा। थोड़ा सा रेड और थोड़ा सा ऑरेंज कलर मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। आप यहाँ पे फूड कलर का यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो उसको स्किप कर सकते हैं। और क्या देखिए चावलों को मैंने तीस मिनट तक भिगो के रखा था और चावल अच्छी तरह से फूल चुके हैं। इसके बाद आपने चावलों का पूरा पानी यहाँ पे निकाल देना है और उबलते हुए पानी में चावलों को यहाँ पे डाल दीजिए। अब आपने गैस की फ्लेम ना हाई रखनी है और हाई फ्लेम में आपने चावलों को पकाना शुरू कर देना है और एक बार अच्छी तरह से चावलों को पानी के साथ यहाँ पे मिक्स भी कर लीजिए। और आपको टाइम भी दिखा देता हूँ कितने मिनट तक आपने इनको पकाना है। पाँच बज के बारह मिनट यहाँ पे हुए हैं और ये देखिए बॉयल आ चुका है। इसका गैस की फ्लेम मीडियम कर दीजिए और इनको आपने आराम से पकने देना है। तो मैंने सात मिनट तक चावलों को पका लिया है। इतनी देर में जो चावल है वो सत्तर से अस्सी परसेंट तक पक जाते हैं। इसके बाद आपने चावलों को पानी से निकाल लेना है। ये देखिए इस तरह से इनको स्पाइडर की सहायता से निकाल लीजिए और राइस स्ट्रेनर में डाल दीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए हल्का सा लाइट कलर आया है, तो अगर आप ज़्यादा कलर निकालना चाहते हैं तो ज़्यादा कलर भी डाल सकते हैं। और चावलों को आपने स्ट्रेनर में ना पाँच मिनट तक इसी तरह से छोड़ देना है। तब तक चाशनी बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक किलो चावल लिए थे, सात सौ ग्राम यहाँ पे मैं चीनी का यूज़ कर रहा हूँ। और ये देखिए बादाम और जो पिस्ता थे ना इनके मैंने छिलके निकाल लिया और थोड़ा सा मोटा मोटा इनको कटिंग कर लिया है। अब यहाँ मैंने लगन ली है, दो बड़े चम्मच हम उसमें घी के ऐड करेंगे। जो meethe chaval है ना घी में अच्छे टेस्टी बनते हैं। फिर आपने सबसे पहले इसमें काजू ऐड कर देने हैं। मैं काजू टुकड़ा का यूज़ कर रहा हूँ, आप साबुत काजू भी यहाँ पे डाल सकते हैं। और साथ में आपने पिस्ता और बादाम भी डाल देने हैं। और गैस की फ्लेम आपने मीडियम रखनी है, कम से कम तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम में आप इनको हल्का सा शैलो फ्राई कर लीजिए।
इससे इनमें एक अच्छा क्रंच आ जाएगा और खाने में टेस्ट भी बहुत ही बेहतरीन हो जाता है। तो देखिए हल्के से शैलो फ्राई मैंने यहाँ पे कर दिए। फिर आपने इसमें किशमिश ऐड करनी है। किशमिश बाद में मैंने तो ऐड किया ताकि ये जले ना, क्योंकि जल्दी पक जाती है और फूल जाती है, फिर जलना शुरू हो जाती है। और साथ में मैंने देखिए कोकोनट भी ऐड कर दिया है। अच्छी तरह से इनको भी मिक्स कर दीजिए और इनको भी थोड़ा सा गर्म कर दीजिएगा, ज़्यादा इनको पकाने की ज़रूरत नहीं है। फिर आपने देखिए सारे ड्राई नट्स को ना लगन के एक साइड में कर लेना है ताकि इनमें जितना भी घी है वो सारा लगन में रह जाए। और इस तरह से आप सारे ड्राई नट्स को ना शैलो फ्राई करके निकाल लीजिएगा। तो यहाँ पे हम ज़्यादा चावल बना रहे हैं तो ड्राई नट्स भी ज़्यादा यूज़ किए, आप कम क्वांटिटी में बना रहे हो तो कम भी डाल सकते हैं। इसी बचे हुए घी में आपने पाँच से छः लौंग ऐड करने हैं, पाँच से छः आप इसमें छोटी इलायची ऐड कीजिए और दो से तीन टुकड़े आपने इसमें दालचीनी के ऐड करने हैं। दो मैंने इसमें तेज़ पत्ता ऐड किए हैं। ये थोड़े से खड़े मसाले डालेंगे ना, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर निकल के आएगा। मसालों को हल्का सा गर्म होने दीजिए, फिर आपने इसमें चीनी ऐड कर देनी है। तो मैंने यहाँ पे 700 ग्राम चीनी का यूज़ किया एक किलो चावल बनाने के लिए। आप बराबर क्वांटिटी में डालना चाहें ना तो एक किलो चीनी का यूज़ भी कर सकते हैं। और थोड़ा सा मैंने चावलों का पानी बचा लिया था, वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अब गैस की फ्लेम आपने हाई करनी है और कंटिन्यू पलटा चलाते रहना है ताकि चीनी जो जल्दी से यहाँ पे मेल्ट हो जाए। तो हमने यहाँ पे इसकी चाशनी बना के तैयार करनी है। और ये देखिए आप देख सकते हैं चीनी अच्छी तरह से मेल्ट हो चुकी है और ये अच्छी से थिक भी हो चुकी है। फिर आपने इसमें ना थोड़ा सा इलायची पाउडर ऐड करना है अच्छा फ्लेवर लाने के लिए, और थोड़ा सा हम इसमें रोज़ वाटर ऐड करेंगे। आप इसमें केवड़ा वाटर डालना चाहें थोड़ा सा केवड़ा वाटर भी डाल सकते हैं। इलायची पाउडर और रोज़ वाटर को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। तो चाशनी को मैंने चार से पाँच मिनट तक यहाँ पका लिया है। फिर आपने इसमें बॉयल किए हुए चावल ऐड कर देने हैं। ये देखिए इस तरह से। अब ये meethe chaval बनाने के दो तरीके होते हैं। एक आप इनको प्रेशर कुकर में बना सकते हैं, चीनी की चाशनी बना के आप इसमें चावल डाल दीजिए और चावलों को पका लीजिए, वैसे बन जाते हैं। बट इस तरह से बनाएंगे ना चावल एकदम खिले खिले बनते हैं और अच्छे इनमें फ्लेवर भी आता है। तो ये देखिए चावलों को अच्छे से बिखेर दिया है। थोड़ा सा मैंने केसर को भिगो के रखा था, ऊपर से केसर डाल देते हैं और दो चम्मच आपने ऊपर से ना घी के डालना है। घी से क्या होगा, जब चावल पकेंगे आप इसमें चिपकेंगे नहीं और अच्छा टेस्ट भी आएगा खाने में। ऊपर से कवर कर दीजिए। दो से तीन मिनट तक आपने इनको पकने देना है। ये देखिए दो से तीन मिनट का देखेंगे जो मेल्टेड चीनी है ना वो अच्छे से थिक हो गई होगी। और चावलों को एक बार आपने ना इस तरह से देखिए मिक्स कर लेना है चीनी के साथ में, ताकि चीनी जो सारे चावलों में अच्छे से यहाँ पे मिक्स हो जाए। तो इस टाइम में एक बार आपने इनको मिक्स करना है, बार बार आपने इनको मिक्स नहीं करना है। बार बार मिक्स करेंगे तो चावल ना टूटना शुरू हो जाते हैं। ये देखिए चीनी को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब आपने सारे ड्राई नट्स जो लिए होंगे ना वो ऊपर से डाल देने इस तरह से। और इन ड्राई नट्स को आपने ना मिक्स नहीं करना है, मिक्स हम लास्ट में करेंगे, अभी हम इनको ना दम लगाएंगे। और इसके साथ में अच्छा टेस्ट लाने के आप इसमें थोड़ा सा ना खोया ऐड कर दीजिए। तो 150 ग्राम मैंने खोया लिया था, उसको ग्रेटर से ग्रेट करके ऊपर से ना डाल दिया है। अब आपने इसमें दम लगा देना है। मैं फॉइल पेपर का यूज़ कर रहा हूँ दम लगाने के लिए। आप यहाँ पे गूंदा आटा लीजिए, चारों तरफ लगा दीजिए लगन के और ऊपर से ढक्कन से कवर कर सकते हैं, ठीक है। इस तरह से दम लगा दीजिए। इनको आपने ना 10 से 12 मिनट तक मीडियम फ्लेम में यहाँ पे पकने देना है। 10 से 12 मिनट में जो चाशनी है अच्छी तरह से चावलों के साथ ना मिक्स हो जाएगी और एकदम आपके चावल ना ड्राई हो जाएंगे। ये देखिए दस मिनट तक यहाँ मैंने चावलों को पका लिया और ऊपर से कवर हटाते हैं। देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे जो मावा था अच्छी तरह से यहाँ पे मेल्ट हो चुका है। इसके बाद आप इनको ना इस तरह से मिक्स कर लीजिए। सारे चावलों को लास्ट में आपने अच्छे से मिक्स करना है ताकि ड्राई नट्स, मावा और जो चीनी है थोड़ी बहुत अगर नहीं मिक्स हुई होगी तो अच्छे से मिक्स हो जाए। तो इस तरह से आप zarda rice बना के देखिएगा, बहुत ही ज़बरदस्त बनेंगे। और आपके पास टूटी फ्रूटी हो थोड़ी टूटी फ्रूटी डाल दीजिए। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगेगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नए वीडियो के साथ। Thank you.